Hello guys, I am Ankit Bhatt. स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइस, chand rajvansh की हमारी सीरीज चल रही थी Uttarakhand history में। इससे पहले हम चंद राजाओं के तिरपन राजाओं के बारे में पढ़ चुके थे। लास्ट हमने पढ़ा था जगत चंद, देखा था हमने उत्कर्ष काल कहा जाता है इसके काल को, कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है। नौ लाख रुपए की आय होती थी, जनता में ये काफ़ी क्या था, प्रिय था। तो इसके बाद अब स्टार्ट हो जाएगा यहाँ से चंदों का अवनति काल, कैसे chand rajvansh डूबने की कगार पर चला जाता है, कैसे रोहिल्ला लोग यहाँ पर आक्रमण करते हैं, फिर कैसे यहाँ पर आपका गोरखा लोग आ जाएंगे। तो चलते हैं गाइज अपनी वीडियो पे। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक और शेयर कर दीजिए। तो देखिए, जब जगत चंद की मृत्यु हो जाती है सत्रह सौ बीस में, तो जो इसका पुत्र होता है, ठीक है, देवी चंद, वो क्या करता है, राज्य को संभालता है। तो गाइज जो देवी चंद था वो पिता के साथ पहले से ही, जब पिताजी उसके जीवित थे तब से ही वो क्या करता था, राजकाज संभालता था, तो उसे ज़्यादा कोई प्रॉब्लम हुई नहीं। अब हुआ क्या गाइज, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है chand rajvansh का अवनति काल, इसी को कहा जाता है। सत्रह सौ बीस पर गद्दी पर बैठा देवी चंद और सत्रह सौ छब्बीस तक इसने शासन किया। तो जगत चंद का ही सबसे बड़ा पुत्र था, इसे कुमाऊं का विक्रमादित्य बनने का लालच था, ठीक है। अब हुआ क्या देखिए, इसने भी अपने पिता की तरह गढ़वाल पर तो क्या किया, आक्रमण किया ही, साथ में हमने पढ़ा जो इसके पिताजी थे जगत चंद, उनके टाइम में क्या थी, आय सबसे ज़्यादा थी। अब जब आय सबसे ज़्यादा थी, उत्कर्ष काल था, तो इसको क्या मिला था, पिता के धन की संपत्ति के रूप में बहुत सारा धन मिला था संपत्ति के रूप में, ठीक है। तो इसने क्या किया, इसने देखा कि मेरे पास पैसा तो है ही, सब कुछ है, तो इसने क्या कर दिया, इसके मन में लालच आ गया। जो इसके चाटुकार थे वो बोलते थे तुम्हारे पास बहुत पैसा है, तुम विक्रमादित्य बन सकते हो कुमाऊं के, ठीक हो गया, तुम मोहम्मद बिन तुगलक हो। इस टाइप से इसके जो चारों ओर चाटुकार का मतलब होता है गाइस, जो क्या करे, अपना काम निकाल ले, राजा से पैसे ले ले और उसकी वाहवाही करे फालतू की, ठीक है। तो वही था। तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछे कौन से chand rajvansh के राजा को कुमाऊं का विक्रमादित्य बनने का लालच था, तो आप क्या बोल दोगे, देवीचंद। नेक्स्ट पॉइंट पे चले तो इसे कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है। जो इसके चाटुकार कहते थे वो कहते थे क्या कि तुम क्या हो, मोहम्मद बिन तुगलक की तरह हो, तो तुम वो बन सकते हो। तो मोहम्मद बिन तुगलक किसे कहा जाता है कुमाऊं का, तो आपका आंसर हो जाएगा देवी चंद। नेक्स्ट है गाइज, चाटुकारी पंडितों को दान दक्षिणा देने में व्यर्थ कर दिया। जितना भी पैसा, जितना भी धन संपत्ति इसके पिताजी ने कमाई थी, वो सारी की सारी वो क्या कर देता है, लुटा देता है अपने चाटुकारों को। मतलब इसका लाइक आप ये समझ सकते हो कि अगर किसी ने इसकी तारीफ़ कर दी, अगर महल में, राजमहल में, तो ये क्या कर देता था, उसे सोने हीरे जवाहरात दे देता था कि अच्छा तुम और करो मेरी तारीफ, लाइक that, ठीक है। तो सारा का सारा धन इसने क्या कर दिया, उसी में अपना लुटा दिया। नेक्स्ट है, रोहिला सरदार दाऊद खान के साथ मिलकर मुगल बादशाहत को चुनौती दी। तो गाइज इसने इतनी मूर्खता वाला काम किया कि जो हमारा क्या था, रोहिला सरदार था दाऊद खान, उसने इससे बोला कि हम क्या करते हैं, दोनों मिलकर मुगलों पर क्या कर देते हैं, आक्रमण। तो यहाँ पर ये क्या कर देते हैं, मुगलों पर आक्रमण कर देते हैं। इसी की वजह से बाद में फिर क्या आएंगे, रोहिलों का क्या हो जाएगा, आक्रमण हो जाएगा।
तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कौन से चंद राजवंश ने मुगलों को क्या दी थी, चुनौती दी थी? तो किसने दी थी? देवी चंद ने दी थी। किसके साथ मिलकर दी थी? रोहिला सरदार दाऊद खान के साथ मिलकर दी थी। कुमाऊं में रोहिला आक्रमण इसकी मूर्खता से हुआ। ठीक है, अब जब रोहिला लोगों ने क्या कहा, दाऊद खान ने बोला ठीक है भाई हम दोनों मिलकर मुगलों को क्या करेंगे, आक्रमण करेंगे, बट उन्होंने उल्टा ही कर दिया। उल्टा आक्रमण कहाँ पर हो गया उनका? कुमाऊं में ही हो गया, और पूरे कुमाऊं को, अल्मोड़ा रीजन को लूट ले जाते हैं, वो दास बना लेते हैं लोगों को। तो नेक्स्ट पॉइंट है, बिष्ट दरबारियों ने मिली भगत कर इसका क्या कर दिया, वध कर दिया। ठीक है, जो अल्मोड़ा के बिष्ट दरबारी थे उन्होंने षड्यंत्र रचा और षड्यंत्र रचने से क्या कर दी गई, इसकी मृत्यु कर दी गई, इसकी हत्या कर दी गई। इसी में दो पॉइंट और याद रखिएगा गाइज, इसके हमें दो नाम मिलते हैं। एक तो मिलता है महाराज कुमार श्री देव सिंह, महाराज कुमार श्री देव सिंह, ये जो हमें मिलता है ये वरम ताम्रपत्र से मिलता है। ठीक है, वरम मैंने कल आपको बताया था ये कहाँ पर है, आपका पिथौरागढ़ में पड़ता है। पहली चीज़ हो गई ये। दूसरा जो मिलता है गाइज, दूसरे में मिलता है एक झिझाड़, चंपावत में एक जगह है झिझाड़, वहाँ से हमें क्या मिला है, ताम्रपत्र मिला है। वहाँ पर इसे क्या बोला गया है, महाराज कुमार श्री देवी सिंह गुसाई जीव बोला गया है। ठीक है, सेम पूरा ऊपर का नाम है राज महाराज कुमार श्री देव सिंह गुसाई, और गुसाई के बाद जीव जो लिखा हुआ मिला है वो हमें कहाँ से मिला है, झिझाड़, जो कि चंपावत में है, वहाँ के ताम्रलेख से मिला हुआ है। तो इतनी चीज़ें आप इसके बारे में याद रखिएगा। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट पचपनवें राजा के साथ। तो देखिए जो पचपनवा राजा आता है गाइज वो आता है अजीत चंद। ठीक है, 1726 पे गद्दी पे बैठता है, केवल चार साल का इसका शासन होता है। तो बिष्ट दरबारियों द्वारा ज्ञानचंद द्वितीय की पुत्री का पुत्र अजीत चंद को गद्दी पर बैठाया जाता है, पर तीन वर्ष बाद ही उसकी क्या कर दी जाती है, हत्या कर दी जाती है। तो देखिए हमने इससे पहले पढ़ा जो चंद राजवंश का अवनति काल स्टार्ट होता है देवी चंद से। देवी चंद की हत्या किसके द्वारा कर दी जाती है, बिष्ट दरबारियों की मिली भगत से। तो बिष्ट दरबारी क्या करते हैं, ज्ञानचंद्र द्वितीय की पुत्री के पुत्र को, जो कि कौन था, अजीत चंद, उसको ले आते हैं, उससे बोलते हैं तुम गद्दी संभालो भैया, कुमाऊं का रीजन अब तुम देखो। बट क्या होता है कि देखो जो दरबारी होते हैं उनका किसी भी साम्राज्य में बहुत बड़ा क्या होता है, खेल होता है, हस्तक्षेप होता है। वही क्या करते हैं, राजा को बनाते हैं और वही क्या करते हैं कि मिटा सकते हैं। तो सेम वही हुआ अजीत चंद के साथ भी, इनको लगा कि नहीं ये राजा नहीं बनने लायक है, हमारी कोई हेल्प नहीं हो रही है, तो इन्होंने क्या कर दिया, उसकी भी हत्या कर दी। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट जो पॉइंट बनेगा गाइज कि ज्ञानचंद द्वितीय का, ज्ञानचंद द्वितीय की पुत्री ठीक है, के पुत्र का नाम क्या था, तो अजीत चंद था, जिसको क्या बनाया गया था, कुमाऊं का पचपनवा राजा बनाया गया था। तो देखते हैं नेक्स्ट कौन आया। देखिए नेक्स्ट आ जाता है गाइस, जब अब ये क्या हुआ, जैसे ही इन्होंने अजीत चंद को क्या कर दिया, रास्ते से हटा दिया, उसको मरवा दिया, तो अब कुमाऊं का क्या हो गया, गद्दी रिक्त हो गई। अब कुमाऊं पर कोई राजा नहीं बचा जो कि क्या कर सके, शासन कर सके।
तो गाइज क्या होता है, जो हमारे कुमाऊं के अनूप सिंह जी होते हैं, ठीक है, नाम याद रखिएगा अनूप सिंह, और जो यहाँ कुमाऊं के श्रेष्ठ लोग होते हैं और मान गैड़ा, मान सिंह गैड़ा जो होते हैं वो कहाँ जाते हैं, वो चले जाते हैं पीपली के राजा नरपति सिंह के पास, ठीक है, याद रखिएगा नरपति सिंह के पास। और उससे वो क्या बोलते हैं कि आप अपने पुत्र, जो कि उनका पुत्र कौन था, कल्याण चंद्र, वो हमें दे दीजिए और हम उसे क्या बनाएंगे, कुमाऊं का राजा बनाएंगे। तो ये होता है। इस बात पर क्या होता है, जो नरपति सिंह होते हैं वो दे देते हैं। तो फिर अनूप सिंह क्या करता है, अल्मोड़ा आकर के अपने लोगों से बातचीत करता है और नरपति सिंह के बेटे को क्या बना देता है, कल्याण चंद्र फोर्थ को क्या बना देगा, वो राजा बना देता है, ठीक है। और राजा बनते ही कल्याण चंद्र सबसे पहले किसको मार देते हैं, मान गैड़ा व उसके पुत्र नूरन मल को क्या कर देते हैं, मार देते हैं। नूरन मल को क्या कर देते हैं, मार देते हैं। तो इतनी चीज़ हो गई इनके बारे में इंपॉर्टेंट। अब गाइज हमने यहाँ पर पढ़ रहे हैं, हम कल्याण चंद्र फोर्थ की बात कर रहे हैं। इससे पहले मैंने आपको बताया था तीन कल्याण चंद्र, पहला था चौदह फोर्टीन्थ राजा था वो कल्याण चंद्र फर्स्ट था, फिर दूसरा कल्याण चंद आया था चौबीसवां राजा, वो कल्याण चंद सेकंड था, और थर्ड कौन सा आया था, चवालीसवां राजा था, वो कल्याण चंद थर्ड था। तो फिर फोर्थ कौन बनता है हमारा, कल्याण चंद फोर्थ, 1730 से 1747। किसका पुत्र था ये, नरपति सिंह का पुत्र था। कहाँ का राजा था ये, पीपली का राजा था। तो इतनी चीज़ें इनसे याद रखिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं, देखिए कुमाऊं में रोहिला आक्रमण। तो मैंने क्या बताया आपको, देखो रोहिला आक्रमण के बीज तो कहाँ से बो दिए थे, देवीचंद ने ही बो दिए थे। जब उनने क्या किया था, मित्रता की, बट रोहिलों ने उल्टा ही क्या कर दिया, उस पर आक्रमण करना चाह रहे थे वो, बट वो मर जाता है। और उसके बाद तीन साल तक हमारा अजीत चंद शासन करता है। तो जैसे ही पता चलता है रोहिलाओं को कि अब जो है कुमाऊं पर कोई अच्छा राजा नहीं बचा, हम इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं और क्या कर देते हैं, पहले तराई वाले क्षेत्र में, उसके बाद भीमताल से होते हुए सरयू नदी के किनारे से वो कहाँ आ जाएंगे, आपके अल्मोड़ा वाले रीजन में आ जाएंगे। तो देखिए कुमाऊं में रोहिला आक्रमण किस चंद राजवंश के टाइम पे हुआ, तो कल्याण चंद्र फोर्थ आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। सेकंड अगर बात करें कुमाऊं को बहुत लूटा, तो वो मैंने आपको बता दिया कुमाऊं को इन्होंने क्या किया, बहुत ज़्यादा लूट लिया था पूरा, मंदिरों कचहरियों को तोड़ा, नारियों को दास बनाया, तो आप लगा सकते हैं, ठीक है। जितनी भी ये मंदिर थे, कचहरियाँ थी चंद राजाओं के द्वारा बनाई गई थी, उन सबको क्या कर दिया जाता है, इन इनके द्वारा लूट लिया जाता है। इससे पहले क्या करते हैं गाइस, ये जब हमारा क्या होता है, ये जो रोहिले लोग होते हैं ये तराई क्षेत्र पर आक्रमण करते हैं, तो क्या होता है, जो हमारा अजी कल्याण चंद होता है वो अपनी सेना को भेजता है, ठीक है। छकाता में क्या होता है, भीमताल के नीचे एक जगह है, भीमताल के नीचे छकाता परगना, और वर्तमान में अगर बात करूँ, आपने नाम सुना होगा विजयपुर, ठीक है। वहाँ पर युद्ध होता है, किस किस के बीच होता है युद्ध? कल्याण चंद की सेना और रुहेलों के बीच होता है। तो इस युद्ध में क्या होता है, जो रुहेले लोग होते हैं वो बहुत बुरी तरीके से हरा देते हैं हमारी किसको, कल्याण चंद की सेना को, और सेना वहाँ से भाग जाती है। इसके बाद वो क्या होते हैं, जितने भी रुहेले होते हैं वो पहले भीमताल पर अपना कब्जा कर लेते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, रामगढ़, प्यूड़ा और सुयाल नदी के मार्ग से वो कहाँ पर आ जाते हैं, अल्मोड़ा आ जाते हैं। और अल्मोड़ा में जब आते हैं तो आपको पता ही है, उसके बाद वहाँ लूटपाट स्टार्ट हो जाती है, लोगों को दास बनाया जाता है, उन्हें बेचा जाता है, ठीक है। इवन जबरन क्या कर दिया जाता है, लोगों का धर्म परिवर्तन कर दिया जाता है। अगर आप अभी भी देखेंगे अल्मोड़ा में आपको कई लोग ऐसे मिलेंगे जो पुराने टाइम पे तो क्या थे, हिंदू थे, बट उनका जबरन क्या किया गया है, धर्म परिवर्तन किया गया है, ठीक है। तो वो कहाँ था, वो रुहेलों के कारण ही हुआ था। तो गाइस जो युद्ध, जो रुहेलखंड से कटेहर लोग आए थे, अगर आपसे पूछे उस टाइम उनका सरदार कौन था, तो सरदार याद रखिएगा, सरदार था मोहम्मद खां, ठीक है। सरदार कौन था, मोहम्मद खां। इसने क्या किया था, रुहेलों की तरफ से आक्रमण लड़ा था, युद्ध किया था। दूसरा, अवध के नवाब मंसूर अली खां ने भी क्या कर दिया था, हमला कर दिया था। मंसूर अली खां, इसने कौन से रीजन पर किया था गाइस, जो हमारा तराई वाला क्षेत्र है, ठीक है। तो दोनों जगह से इसीलिए क्या करता है, कल्याण चंद सेना को भेजता है, बट वो क्या हो जाती है, आपकी सेना हार जाती है। तो नेक्स्ट पॉइंट है, लोगों ने मुसलमान धर्म अपना लिया। वो मैंने आपको बता दिया, जबरन क्या करा गया, लोगों को मुसलमान बना गया। कल्याण चंद को डोटी से गद्दी पर बैठाया गया, ठीक है। मैंने बताया इसको कहाँ से बुलाया गया था, डोटी से बुलाया गया था। नरपति सिंह का ये क्या था, पुत्र था। ऐसा हमें कहाँ से मिलता है, तो ये हमें लखनऊ ताम्रपत्र से इसकी जानकारी मिलती है। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछे कल्याण चंद्र जो था वो डोटी का था या नरपति शाह का बेटा था, ये हमें कहाँ से जानकारी मिलती है, तो लखनऊ ताम्रपत्र से हमें ये जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है, कल्याण चंद्र ने अल्मोड़ा में चौमहला महल बनाया, जिसे राजबुंगा का किला भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चौमहला महल कहाँ पर है, तो अल्मोड़ा में है। किसके द्वारा बनाया गया, कल्याण चंद के द्वारा बनाया गया, और उसे क्या बोलते हैं, राजबुंगा का किला भी बोला जाता है। जब गाइज हुआ क्या था, जब इसे राजा बनाया जाता है कुमाऊं का, ठीक है, तो क्या होता है, अनूप शाह जी के द्वारा, अनूप सिंह के द्वारा, तड़ागी जी के द्वारा, तो ये क्या करता है, अल्मोड़ा में आके सबसे पहले तो गैड़ा की हत्या कर देता है, और उसके बाद क्या करता है, वहाँ चौमहला महल बना देता है, उसी को क्या बोला जाता है, राजबुंगा का किला बोला जाता है। तो देखिए ये मैंने बता दिया आपको 1743 से 44, अगर सन पूछे रोहेलों ने कब आक्रमण किया, तो 43-44 में किया। रोहेलखंड कटेहर के सरदार अली मोहम्मद खां का आक्रमण हो गया था। अवध के नवाब मंसूर अली खां ने तराई के कुछ क्षेत्र में क्या किया, आक्रमण। सारी इन्फॉर्मेशन दे दिए गई। तो ये था हमारा किसके बारे में, कल्याण चंद्र फोर के बारे में। ये मैंने बता दिया आपको। भीमताल के नीचे परगना छकाता विजयपुर जो कि वर्तमान में है, रोहिलों व चंद्रसेना के मध्य युद्ध हुआ। कल्याण चंद्र भागकर कहाँ चला जाता है, गढ़वाल चला जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा ये भी। तो कल्याण चंद्र भागकर कहाँ गया था आपके, गढ़वाल चला गया था।
और गाइज क्या होता है, गढ़वाल नरेश उस टाइम पे जो गढ़वाल के राजा होते हैं वो होते हैं कौन, प्रदीप शाह। वो क्या करते हैं, कल्याण चंद्र की हेल्प करते हैं। पहले सबसे पहले तो गाइज क्या होता है, ये कल्याण चंद्र को भेजते हैं अपनी सेना को कल्याण चंद्र के साथ देने के लिए, बट उसमें भी क्या हो जाती है, हार हो जाती है। तो ये क्या करते हैं, उसके बाद एक संधि हो जाती है दोनों के मध्य, आपके गढ़वाल नरेश के बीच और इधर रोहिलों के बीच, जिसमें गढ़वाल नरेश क्या करते हैं, पैसे भी देते हैं उन्हें, युद्ध के रूप में भारी क्षति निभानी पड़ती है, उन्हें देनी पड़ती है। तो वो कहते हैं कि कोई नहीं, कल्याण चंद की तरफ से रोहिलों को बोलते हैं कि मैं आपको पैसा दूंगा, बट आप क्या चले जाओ यहाँ से, इनको राज दे के आप चले जाओ और आगे आप यहाँ पर कोई हमला नहीं करेंगे। तो रोहेले लोग मान जाते हैं, क्योंकि इससे पहले वो लूटपाट तो कर ही चुके थे, साथ में उन्हें जितनी उनकी सेना का हर्जाना हुआ था, जो भी पैसा उन्हें मिल ही रहा था, तो इनमें उनको कोई हानि दिखी नहीं। तो वो क्या करते हैं, पैसा लेते हैं और बोल देते हैं ठीक है हम जाते हैं, तो ये हो जाएगा। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्या बनेगा आपका क्वेश्चन, कल्याण चंद कौन से गढ़ नरेश ने कल्याण चंद की सहायता की थी, तो किसने की थी, प्रदीप शाह ने की थी। ठीक है, किसके विरुद्ध की थी, तो रोहिलों के बचाने के लिए की थी उसने। नेक्स्ट, प्रदीप शाह ने रोहिलों को युद्ध क्षति की भारी राशि देकर कुमाऊं से विदा किया। कल्याण चंद अपने शासन के अंत समय में अंधा हो गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आपका, कौन सा चंद राजा अपने शासन के अंत समय पर क्या हो गया था, अंधा हो गया था, तो कौन हो गया था, वो कल्याण चंद हो गया था। प्रसिद्ध कवि शिव ने कल्याण चंद्रोदय की रचना की। तो गाइस जब कल्याण चंद्र का टाइम चल रहा था उसी टाइम पे क्या हुआ, कल्याण चंद्रोदय की क्या हुई, रचना हुई। ये किसके द्वारा लिखी गई है, ये प्रसिद्ध कवि शिव के द्वारा लिखी गई है गाइज। और दूसरा अगर बोला जाए ना, कल्याण चंद्र को अत्याचारी राजा भी कहा जाता था। ठीक है, अत्याचारी राजा कहा जाता था इसे। तो देखिए गाइज ये हो गया हमारा। उसके बाद हम पढ़ेंगे सत्तावनवें राजा, और सत्तावनवें जो राजा बनते हैं गाइज वो बनता है दीपचंद। ठीक है, 1748 में गद्दी पर बैठता है और 1777 तक इसका शासन चलता है। तो इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन मिलती है गाइज वो क्या है, इसे कुमाऊं का रंगीला बादशाह कहा जाता है। ठीक है, रंगीला बादशाह इन द सेंस आप कह सकते हो मदिरा पान में और नृत्य में ज़्यादा क्या रहता था, मग्न रहता था, रंगीन टाइप का था। तो कुमाऊं का रंगीला बादशाह किसे कहा जाता है, अगर आपसे आए तो किसे कहा जाता है, दीपचंद को कहा जाता है। उसके बाद हम आएंगे गाइज अट्ठावनवें राजा के बारे में। तो जो अट्ठावनवा राजा था वो था मोहन चंद। ठीक है, उसके बाद ज़्यादा टाइम तक बैठे नहीं है, एक एक दो दो साल आधे आधे साल इनका टाइम था, तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती नहीं है। उनसठवें राजा की बात करें तो उनसठवां राजा था प्रद्युमन शाह, और कहीं में इसको क्या बोला होगा आपने देखा होगा, प्रद्युमन चंद भी दिखे गए, प्रद्युमन शाह या प्रद्युमन चंद, क्योंकि गाइज ये क्या था आपका, जब हम अपना शाह वंश पढ़ेंगे, ठीक है, परमार वंश पढ़ेंगे, तो वहाँ देखेंगे एक राजा जो होता है प्रद्युमन चंद, इसको कहाँ से बुलाया जाता है, इसको लाया जाता है गढ़वाल से, ठीक है। इसीलिए ये एकमात्र ऐसा राजा है जो पूरे कुमाऊं पर जिसने क्या किया था, एक छत्र राज किया था, सॉरी पूरे उत्तराखंड पर, क्योंकि कुमाऊं और गढ़वाल दोनों जगह क्या थे, अलग अलग राजा थे आपके। वहाँ पर गढ़वाल में परमार राजवंश था और कुमाऊं में क्या था, चंद राजवंश था। बट ये कहाँ पर आता है, ये गढ़वाल से बुलाया जाता है, तो कुमाऊं पर तो राज करता ही है, साथ में जैसे ही इसके पिताजी की मृत्यु होती है ये गढ़वाल पर भी क्या करता है, राज करने लग जाता है। तो ये ऐसा राजा था जिसने कुमाऊं और गढ़वाल दोनों पर क्या किया था, शासन किया था। तो गाइज बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है प्रद्युमन चंद के बारे में, इसे इसलिए मैं अभी यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा, इसे हम डिस्कस करेंगे कहाँ पे, अपने परमार राजवंश में, ठीक है। कौन बुलाता है इसे कुमाऊं से, कौन से लोग हैं जो इनको गढ़वाल से लाते हैं, यहाँ का राजा बनाते हैं, कैसे फिर ये गढ़वाल पे फिर से दोबारा आक्रमण होता है इनका, तो ये सारी जानकारी हम पढ़ेंगे किस पे, परमार राजवंश में। तो बात करते हैं लास्ट, उसके बाद आता है गाइस साठवां राजा शिवचंद, ठीक है, और अंतिम राजा आ जाएगा आपका कौन, महेंद्र चंद। तो महेंद्र चंद क्या था, इकसठवां अंतिम राजा था। अगर आपसे पूछे चंद राजवंश का अंतिम राजा कौन था, तो महेंद्र चंद था। इसने क्या किया था गाइज, हवालबाग का युद्ध लड़ा था, ठीक है। 1790 में आपको पता होगा क्या होता है, गोरखा लोग आ जाते हैं कुमाऊं पर, उनका क्या हो जाता है, आधिपत्य हो जाता है। तो वो क्या करते हैं, हवालबाग एक जगह है यहाँ पर, हवालबाग में युद्ध लड़ा जाता है किस किस के बीच, चंद राजाओं के बीच और गोरखा लोगों के बीच 1790 में। और यहीं पर क्या हो जाता है, हमारे चंद राजवंश का पतन हो जाता है, मतलब चंद यहाँ पर क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो अब गाइज हम पढ़ेंगे, देखिए चंद हमने पढ़ लिया, अब यहाँ से हम पहले पढ़ेंगे परमार राजवंश। तो परमार राजवंश में हम देखेंगे पहले पूरा कहाँ से कहाँ तक जाएगा, क्योंकि गढ़वाल की अगर हम बात करें तो गढ़वाल में क्या होता है, उनका आक्रमण 1803 1804 के आसपास खुड़बुड़ा का युद्ध होगा, तब वहाँ पर कौन चले जाएंगे, गोरखा चले जाएंगे। तो अब पहले हम सीरीज कंप्लीट करेंगे अपनी गोरखा की, और अगर उससे पहले पॉसिबल हो गाइस तो एक वीडियो अभी मैं बनाऊंगा आपका चंद राजवंश की शासन व्यवस्था पर, ठीक है, कौन कौन से वो कर देते थे, क्योंकि कर से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ये कौन, ये कर कौन से लोगों के द्वारा दिया जाता था या किसके टाइम में हुआ, शासन व्यवस्था कैसी थी उनकी, इस पे एक बीच में कभी वीडियो में बनाऊंगा। बट जो नेक्स्ट सीरीज आप गाइज स्टार्ट हो जाएगी वो हमारी कहाँ पे चले जाएंगे हम, परमार राजवंश पे। I hope कि आपको वीडियो गाइज पसंद आ रही होंगी। प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स, गुड बाय।